अभी तक आपने पढ़ा था कि राधा नाम की लड़की जो मानसिक रूप से बीमार थी वो मेरे नए घर के पास ही रहती थी। मेरा उससे पहला परिचय था जब गली की औरतें उसे छेड़ रही थी। पति ने छोड़ दिया था फिर भी वो टिकुली मांग लगाती थी। अब आगे, राधा को जब भी देखती थी मन बेचैन हो जाता था। मैं उस माहौल में नहीं थी, आसपास में किसी के विषय में नहीं जानती थी। बस उस दिन राधा की हालत देखकर मन में उसके विषय में जानने की उत्सुकता हुई। इस दौरान मेरी पड़ोस में एक सहेली भी बन गई। एक दिन मैंने उससे पूछ ही लिया राधा के विषय में। वो बोली, तुम्हें नहीं पता, आजकल पता नहीं किसी का बच्चा पेट में लिए घूम रही है। मैं एकदम चिकी, क्या बोल रही हो? उसके पति ने तो उसको छोड़। मेरे मुंह के शब्द मुंह में रह गए। हाँ हाँ, छोड़ तो दिया था, पर ये जो लॉकडाउन लगा था तब भी मुई रात को घर से निकल जाती थी, ना जाने किसने खराब कर दिया बेचारी को। मैं मन ही मन सोच रही थी कि उस बच्चे का क्या है भविष्य जो उसके पेट में पल रहा है। मैंने उसे लॉकडाउन के बाद देखा तो बहुत बदली बदली लगी। वो पहले माना कपड़े गंदे पहनती थी, पर बाल काट कर मांग बिंदी लगाकर चप्पल वगैरह पहन कर रहती थी। पर अब तो मैं उसे देखती थी बाल उलझे हुए हैं, कपड़े बहुत गंदे और आंखों में सूनापन। मेरे घर के सामने एक दुकान है, वहाँ बीड़ी पीते हैं, उन बीड़ी के टुकड़ों को उठाती रहती है। बहुत ही हालत खराब हो गई है उसकी। मेरी कहानी की पात्रा है, निसंदेह मुझे उससे सहानुभूति हो रही थी। एक दिन मैंने उसे प्यार से अपने पास बुलाया और पूछा, राधा ऐसे क्यों रहने लगी हो? वो तुतला कर बोली, आंटी मैं सिंदूर नहीं टिकुली नहीं लगाई। मैंने पूछा, क्यों नहीं लगाती? वो बोली, मेरा घरवाला दूसरी शादी कर लिया, अब मैं नहीं लगाती। मैं उसकी आंखों में देख रही थी, एक सूनापन था उसकी आंखें हर किसी से कहती थी मेरा घरवाला दूसरी शादी कर लिया। शायद उसे सदमा लगा था, चाहे उसमें दिमाग कम था, पर पति का प्यार को जानती थी शायद। मेरा दिल कर रहा था मैं उसके विषय में ज़्यादा से ज़्यादा जानूं। एक बार मेरी पड़ोसन फिर मेरे पास बैठी तो पता चला माँ उसकी जब तक जिंदा थी तब तक तो ये सही रहती थी, माँ साफ सुथरा रखती थी और जहाँ भी जाती थी उसे अपने साथ रखती थी। बचपन में स्कूल में छत से गिर गई थी, ये सिर पर बहुत चोट आई, तभी से इसका दिमागी संतुलन बिगड़ गया। बाप ने बेचारे ने अपनी जायदाद अपने बेटे को ना देकर बेटी के नाम कर दी ताकि लालच में कोई इससे शादी कर लेगा, पर पति भी छोड़कर भाग गया। एक दिन मैंने उसे बुलाकर पूछा, राधा तुम्हारे पेट में क्या है? बोली, बाबू। मैंने पूछा, किसका है? वो पागल हंसती हुई हाथ हिलाकर बोली, पता नहीं, और सामने की दुकान के आगे पड़े बीड़ी के जले हुए टुकड़े उठाने लगी। मेरा मन चीत्कार कर उठा कि उसके बाप ने ना जाने कितने ताले लगाए उसकी असमत को बचाने के लिए। उसके पति ने छोड़ दिया था, फिर भी उसे सिंदूर बिंदी लगाने के लिए बोलता था, पर बाप हार गया एक माँ की परवरिश के आगे। बीड़ी के अधजले टुकड़े उठाकर ना जाने किसका बोझ पेट में ले जाती हुई राधा को देखती रही।